Hello friends, welcome back to my channel. छोटा सा वीडियो आज adenium पे लेके आई हूँ। कुछ दिन पहले adenium की फ्लावर्स मैंने इंस्टाग्राम स्टोरी पे शेयर किए थे। वहाँ पे कुछ लोगों ने मुझसे पूछा इसके फ्लावरिंग पे आ, कौन सा fertilizer देने से इतनी अच्छी फ्लावरिंग आती है। तो adenium वैसे भी हैवी ब्लूमर होते हैं, बहुत अच्छी ब्लूमिंग करते हैं, इनका सीज़न होता है अभी के टाइम पे, तो वो बहुत ज़्यादा इनकी केयर और इनकी रिक्वायरमेंट नहीं होती है। फिर भी जिस तरीके से मैं इनकी केयर करती हूँ वो शेयर करूँगी। उसके पहले बता दूँ कि ये छोटा सा ही प्लांट है। देखिए, मुझे मेरी हेल्पर ने ला के दिए थे दो प्लांट, एक कटिंग था और एक रूट सहित था। मैं ये पहले भी एक वीडियो में बता चुकी हूँ। तो उसने कहा था मेरे यहाँ पे कभी फ्लावरिंग नहीं आई है इस पर, तो आप रख लो, शायद आपके यहाँ पे फ्लावरिंग आ जाए, इसलिए उसने मुझे ये दोनों प्लांट दिए थे। अब जबकि इसमें इतनी अच्छी फ्लावरिंग होती है तो वो कह रही थी कि भाभी मैं ये प्लांट उठा के ले जाऊंगी आपके। तो अभी क्योंकि इसका सीज़न है, मैं इस प्लांट को भी रिपोर्ट करने वाली हूँ। ये छोटे से ही पॉट में तब से मैंने लगा रखा है, तो मैं इसे रिपोर्ट करूँगी और इसकी स्टेम प्रूनिंग भी करूँगी और फिर मैं इसकी कटिंग लगाऊंगी। तो क्योंकि ये मेरे पास इससे पहले नहीं था, फर्स्ट एक्सपीरियंस है, तो मैं पहली बार ही करूँगी और उस पर भी एक वीडियो शेयर करूँगी कि किस तरह से इसकी स्टेम प्रूनिंग करनी चाहिए। अभी मैंने जस्ट इसमें पानी डाला, इसलिए इसकी मिट्टी इतनी गीली है। वैसे adenium के प्लांट पे बहुत ही कम पानी देना होता है, नहीं तो इसके जो ये कॉटेक्स है, यहाँ से जो इसकी स्टेम होती है धीरे धीरे मोटा होता है तो कॉटेक्स बनता है, तो ये जो है ना गल जाता है, इसीलिए हमें इस पर पानी कम देना होता है। लेकिन अभी मैंने इसमें पाँच छः दिन के बाद पानी डाला है, क्योंकि इसमें फ्लावर भी है, तो अगर हम पानी अभी नहीं देंगे तो फ्लावर मुरझा जाएंगे और जल्दी गिर जाएंगे। हालांकि आधे फ्लावर इसके स्पेंड भी हो चुके हैं। तो जब मैं इसकी रिपोर्टिंग करूँगी तब इसकी सॉइल जब मैं जैसी रेडी करूँगी वो शेयर करूँगी, और इसकी स्टेम प्रूनिंग भी करके मैं इसकी कटिंग लगाने वाली हूँ। बस एक दो दिन में ही करूँगी ये काम, थोड़ा सा बिज़ी चल रहा है अभी, तो मैं वो भी वीडियो ज़रूर शेयर करूँगी। और इसकी कटिंग लग जाती है तो फिर इसके ढेरों प्लांट हमारे पास भी रेडी हो जाएंगे। और बात करें अगर इसके fertilizer पे, फ्लावरिंग पे कि किस तरह से फ्लावरिंग इंक्रीज़ करी जाए, तो देखिए adenium के जो प्लांट होते हैं वो बोन मील को बहुत पसंद करते हैं। फास्फोरस रिच fertilizer चाहिए होता है इनको। तो अगर आप सिर्फ एक बार ही जब सॉइल इसकी रेडी करते हो उस टाइम पे आप बोन मील ऐड कर दो तो ये अच्छे से फ्लावरिंग करते रहते पूरी सीज़न। बीच में फिर हम कोई भी लिक्विड fertilizer अपने प्लांट्स पे देते रहते हैं तो हम इसमें दे सकते हैं, या फिर हम इसमें बीच बीच में डीएपी के कुछ दाने भी पॉट में रख सकते हैं, उससे भी ये अच्छी फ्लावरिंग करता है। और मैंने जो इनमें डाला था एक बार, वो था बनाना पील्स। बनाना पील्स मेरे पास पड़े थे ड्राई, वो मैंने क्रश करके और मिट्टी में मिला दिए थे, जिससे इसमें अच्छी फ्लावरिंग आ रही है। तो कोई ख़ास इसका अलग से रिक्वायरमेंट नहीं होता है fertilizer का। ये कुछ चीज़ें होती है हमारे पास जिनको हम अलग अलग तरीके से डाल सकते हैं। दूसरा जो प्लांट है मेरा वो ये है, और ये भी मुझे रिपोर्ट करना है। इसमें एक बार अच्छी फ्लावरिंग हो चुकी है और अब इसे मुझे रिपोर्ट करना है और इसकी प्रूनिंग भी करना है, तो मैं पॉट भी चेंज करूँगी। ये देखिए इसकी रूट भी बाहर आ गई है, तो अभी इसकी फ्लावरिंग ख़त्म है पूरी तरीके से, फिर भी ये दो फ्लावर खिले हुए हैं। तो देखिए रूट बाउंड भी हो चुका होगा हमारा ये प्लांट, इसलिए फ्लावर काफ़ी छोटे आ रहे हैं। और ये पॉट भी सही नहीं है, सीमेंट का हैंडमेड पॉट है, घर पे बनाया हुआ, तो ये टूट रहा है पूरी तरह से। तो मैं पॉट भी चेंज करूँगी, बोनसाई पॉट मैंने दो मंगाए हैं ताकि मैं इन अडेनियम्स को लगा सकूँ। तो बस इसी तरीके से इसकी केयर है, कोई ख़ास अलग से रिक्वायरमेंट नहीं है। और देखिए सभी पौधों को मैंने अभी पानी दिया है। ये जरबेरा हमारे किस तरह से इसके फूल पूरे मुरझा चुके हैं, क्योंकि कल मैं पानी नहीं दे पाई थी और हमारे यहाँ पे टेम्परेचर काफ़ी हाई हो चुका है अभी से। आपके वहाँ पे कैसा वेदर है आप ज़रूर शेयर करिएगा। और मैं तो एक दिन भी पानी नहीं दूँ तो पौधों का ये हाल हो जाता है। तो देखिए ये यूफोरबिया मिली और ये देखिए इनमें भी मैंने सब में अभी अभी पानी दिया है और पिटूनिया पे भी सीड बनने छोड़ रखे हैं। तो बस आज के वीडियो में बस यही सब शेयर करना था फ्रेंड्स। और वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करिएगा और मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ। फिर जो भी मैं वीडियो शेयर करती हूँ उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। तो वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट करके बताइएगा अगर आपको कुछ भी किसी भी प्लांट के बारे में चाहिए है तो video. Okay friends, bye, happy gardening.